नमस्कार इंडिया मैं हूं गौरब कुमार और आप देख रहे हैं ट्रिक्स एक्सपर्ट दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सजाबटी मचलियों की खेती क्या कॉंसेप्ट क्या है सजाबटी मचलियों के खेती करना क्या हमारी लाबदायक होगा सजाबटी मचलियों का वैपार हमें क्या अच्छा कासा मुनाफ़ा दे पाएगा क्या हमें कहीं न कहीं ये एक अच्छी रोजगार की रूप में कह सकते हैं हमारा स्रेजन कर सकेगा उस पर बात करेंगे इस पर और वी काफी चीज़े मैं आपको बताऊँगा इस रोजगार को कैसे सबसे पहले सजाप्टी मचलियों की देस पिदेस की बजारों में काफी मांग है सजाप्टी मचली पालं का उद्योग पूरी दुनिया में की तीजी से बढ़ रहा है लेकिन भारत जैसा हिस जहांके व्यभिन हिस्टों होगी समूदत्री मचलियों की लगभग चार सो से ज्यादा यह करता हूं कि 500 के आसपास परजातियां है समान जल में सजावटी मचलियों के 375 परजातियां है लेकिन देश में यह उद्योग जितना बढ़ना चाहिए उतना नहीं बढ़ बारा है इसका कारण दोस्तों यही है मुलता कि लोग को उतनी जानकारी नहीं है और लोग traditional business के उपर ही पड़े हूं रिस्क नहीं लेना चाहते हैं वोग चीजों को समझना नहीं चाह रहे हैं दोस्तों यह बात होती है ऐसे में जो agriculture और आपको farming welfare ministry है यानि की क्रिसी और किसान कल्यान मंत्राला सजावटी मचली पालन के लिए 60.89 करोड रुपे की लागत से सजावटी मचली पालन परियोजना लॉंच करने जा रही है के इंदर ये क्रिसी राज्यमंत्री SS अलुवालिया ने बताया है कि विश्वे में सजावटी मचलियों यानि की रंग भी रंगी मचलियों का कारूबार 50 करोड अमेरिकी डॉलर है मैं कहा कहा अमेरिकी डॉलर इसकी मतलब आप समझते हैं दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि आप इसे गुना कर लिजे एक डॉलर के बरावर अभी 70 रुपया है और यहां पे 50,000 करोड अमेरिकी डॉलर है आपको अंदाजा लग जाएगा लेकिन इससे में भारत की हैसेदार ये मातर पांच करोड अमेरिकी डॉलर है ऐसे में मचली पालन को बढ़ावा देने के लिए सरकार काम करने जा रही है इस पाइलेट पर यूजना को लागू करने के लिए मचली पालन व्यवसाय और इसमें इंपोर्ट करने के लिए एक्सपोर्ट करने के लिए लोगों को क रुट्षान दी जा रही है साथ ही सबसीडी भी प्रभाहिट की जा रही है दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा सजाप्टी मशली पालन योजना के पहले चरण में आठ राजियों को तै किया गया है जिसमें से आसाम पस्चिमंगाल उडिसा महराश्टरा गुजरात करना पदाटक तमिल नाडू और केरल को चिनित किया गया है इस पर्योजना में जहां छोटे मशलीपालाक अपने घर पीछे के हिस्से मशली पालन इकाईयास्तापित कर सकेंगे वहीं बड़े मशली पालग मजहुले आकार की इकाईया परजनन और उत्पादक इकाईया प्रवंधन के मध्यम से होगी सव्जाप्टी मचली पालन परागत मचली पालन छेतर का एक उप छेतर है जिसमें मचली यों का परिजन सामान ने जल और समुद्रित जल किया जाता है तिक जानकारी जोस्तों आपको यहां पर भी अभी विस्तार से नहीं बताई गई है जैसा कि मैंने सुरू में कहा था तो मैं इसलिए कहा था क्योंकि आप इसमें और जूले रहेंगे तो आगे भी आपको और जानकारी में दे सकूँगा और नहीं तो आपने अनजदी की मतस्याधिकारी विभाग से जुड़ जाए और वहां आपको चीजे बताई जाएंगी